NDRF के डीआईजी मोहसिन शाहिदी ने बात की मेरे सहयोगी जितेंद्र बहादुर सिंह से, किस तरह से NDRF की टीमों को तैनात किया जा रहा है इन इलाकों में।
हमारे साथ NDRF के डीआईजी जो कि यहाँ कंट्रोल रूम से तमाम चीजों को मॉनिटर कर रहे हैं, Mohsin Shahidi जी हैं। सर, किस तरीके की तैयारी आप लोगों की है और किस तरीके से रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस अलग-अलग जगहों पर किया जा रहा है?
देखिए, ये जो आप मैप में देख रहे हैं ये पंजाब स्टेट का क्षेत्र है, दिखाया गया है। इसमें ईस्टर्न पार्ट में ये भारी बारिश की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई है। इसमें अर्बन और रूरल दोनों तरह की फ्लडिंग देखी गई है। कल दोपहर बाद से रूपनगर, एस एस नगर, फतेह फतेहगढ़, अम्बाला, इन सब जगहों पर प्रॉब्लम्स हुई जिनकी वजह से टीम भेजी गई और वहाँ पर इवैक्यूएशन किया गया है। इसके अलावा मोहाली में भी अर्बन फ्लडिंग हुई है, वहाँ पर भी हमारे हमारी टीमों की तैनाती हुई है। तो अभी स्थिति सामान्य है। जो अंदेशा ये है कि जब बराज से और डैम से पानी रिलीज होगा तो हायर रीजन से, तो उसका एक दोबारा इफेक्ट होगा। उसके लिए टीमें हमारी तैनात हैं और अगर ऐसी ज़रूरत पड़ेगी दोबारा इवैक्यूएशन करने की तो वो कार्रवाई की जाएगी।
हिमाचल प्रदेश में काफी वर्स्ट सिचुएशन इस वक्त है और वहां जो पहाड़ी इलाकों से बारिश का पानी आ रहा है उसकी वजह से अचानक घर गिर रहे हैं, डैम जो वहां पर पुल बने हुए हैं वो गिरते जा रहे हैं। तो वहां किन-किन जिलों में ज्यादा खराब सिचुएशन है और आप लोग की टीमें कितनी तैनात हैं, रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन कैसे चल रहा है?
हिमाचल में हमारी ग्यारह टीमें तैनात हैं NDRF की और इसके अलावा वहाँ पर जो लोकल एजेंसीज हैं वो भी मौजूद हैं। फ्लैश फ्लड्स के कारण एक वहाँ पर चैलेंज रहता है और ख़तरा भी रहता है। इसको अप्रिशिएट करना पड़ता है कि क्या उसका इफेक्ट होगा और वो लोकल एजेंसीज करते हैं, उनके जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स होते हैं और हम उनकी सहायता के लिए वहाँ पर पहुँचते हैं। तो कल दोपहर बाद से कई जगहों से ये इवैक्यूएशन किया गया, रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया। देर रात कई डिस्ट्रेस कॉल्स भी हमारे पास आए जिनमें यात्री अलग अलग जगह फंसे हुए थे, उनको वहाँ से सुरक्षित स्थान पर लाया गया है। अभी स्थिति सामान्य है। और आज, आज का जो आईएमडी का जो प्रेडिक्शन है वो ये बता रहे हैं कि आज के बाद से यहाँ पर स्थिति सामान्य रहेगी, जो वर्षा है वो उसमें कमी आएगी।